पर में जो है गांधी जैन्ती और लाल बहादूर सास्त्री की जैन्ती इन दो जो हैं महापुर्सों के आज जन्म दिन हैं और इनके बारे में हम कुछ इस वीडियो के माध्यम से लोगों को संदेश देना चाहेंगे पाले तुर सबसे पाले इनके बारे में जो है समान जनकारी देख लिजे महात्मा गांधी इनका पूरा नाम तो आपको पताई होगा क्या है मोहंदास करंचन गांधी गांधी जी को समानता जो हम लोग बापु के नाम से जानते हैं और महत्मा गांधी जी का जन्म जो है दो अक्टूबर 1889 परबंदर यहनी गुजरात में हुआ था और महत्मा गांधी हर भारती के लिए महत्रपून बैक्ति हैं कोई भी भारती ये देश की स्वाधिनता अंदोलन में उनके यगदान को नहीं बुला सकता है यही कारान है कि उनके महान कारियों और विचारों को याद में देश में दो अक्टूबर के दिन गांधी जन्ती मनाया जाता है अदेगी महत्मा गांधी जो है सबसे खास बात गांधी जी की जो है डांडी यत्रा करके नमक कानून को तोड़ा था इन्होंने उसके वाद 1942 का भारत छोड़वा अंदोलन और अंपता जो है 1947 में भारत को आजादी मिली अधे गांधी जी का जो है दो सिधान्त बहुत ही महदपूर थे एक आहिंसा वादी यानी बीना आहिंसा करते उन्हें पूरे देश को आजादी दिलाए थी और दूसरा था स्वच भारत इनकी दो परिकल्पनाए थी जिसको इस समय वर्तमान सरकार मानीश्री परधान मंत्री नरेंदर मोदी जी के नित्रत्य में पूर्श भारत अभियान चला जा रहा है और उसमें गांधी जी से ये प्याना ली गई है स्वच भारत के अभियान के तर और देखे गांधी जी का बिचारता की स्वच्च यहां स्वच्चता राती वहीं पर जो इस्वर का वास होता है ऐसा गांदी जी का विचारता अब देखें लाल-बादूर सास्त्री के बारे में जैसा कि हम लोग जानते हैं कि लालबार सास्त्री का जन्म ही दो अक्टूबर को ही हुआ था और ये भारत के दूसरे परधान मंत्री थे लगबग 18 महीनों के परधान मंत्री बने थे और अपने कारेकाल में ही तासकंद में इनकी मृत्ट्व हो गई थी अब देखें इनका जन्म जो है 1904 में मुगन सराय ने उत्तर परदेस में हुआ था उत्तर परदेस में इनका जन्म हुआ था और ये बारत के दूसरे परधान मंत्री थे इनका नारा था जय जमान जय किसान यानि इनका उदेश से था किसानों पर इनों ने जो है बिसीज द्यान दिया क्योंकि भारत की जो अर्थ वैवस्था है किसानों पर ही टिकी हुए है लगवाग उनसट पर्षब यहां पर किसी कारेक यह तो हम लोग महात्मा गांदी और लालबादुर सास्त्री के जयनती के कि यह यहां पर आपको विडियो के माध्यास देना चाहता था कि स्वच अपने आज पास के यह आपीश हो चाहे घर हो मकान हो यह रेले लाइन हो कहीं भी आप जबिद्ध अब जोब रोगों को प्रती जागुता पढ़िए स्वचता या इस्वर्ण का वास्थ वहां पर कि अज़ाए्ट झाल झाल